इसको ऐसे पानी से भर के ऐसे इसको घुमा दिया जाता है। आदमी के मल से चलता है, ऑल्टरनेटर से बिजली बनाते हैं।
एक ऐसा बिना पढ़ा लिखा किसान जिसने कर दिए हैं साइंटिस्ट भी फेल। इन्होंने इंसानी मल से बना दिया है बायोगैस प्लांट। कड़वे पानी से मीठे पानी बनाने की टेक्निक का आविष्कार किया। इन पे लगभग सौ से ज्यादा मेडल और सर्टिफिकेट हैं। चलो करते हैं इनसे बातचीत।
बाबा जी राम राम।
राम राम जी, राम राम।
बाबा जी अपना नाम बताओ एक बार।
मैं ठाकुर गोपाल सिंह, गांव बावन, तहसील कुम्हेर, जिला भरतपुर, राजस्थान से हूँ।
और कितनी उम्र मान के चले आपकी?
उम्र मानो सत्तर साल के तकरीबन।
सत्तर साल।
हाँ, खेती कर रहा हूँ।
और आज भी खेती कर रहे हो मतलब? तो ये अपनी कौन सी जगह है सर जहाँ फिलहाल खड़े हैं हम?
है मेरा खेत है यहाँ, ये पावर प्लांट बायोगैस का लगा रखा है मैंने यहाँ जी।
बायोगैस प्लांट लगा रखा है। चलो तो एक बार दिखा दो। तो बायोगैस से क्या क्या चीज़ चलाते हो आप?
ये किसान का जितना भी काम है वो सारा काम उठा सकता है, केवल गोबर से ही चलता है। जितनी भी गलने वाली या बदबू देने वाली, जैसे कि गोबर है, आदमी का मल है, ढाबे पे बचा हुआ खाना है, उन सबको इस गैस में कन्वर्ट कर दिया है।
जी। जी। हाँ जी। तो ये क्या है बाबा जी, ये बताओ। अच्छा।
इसका मुंह है, इसमें गोबर ला के डाला जाता है और ये जो नली पड़ी हुई है अपने सामने, ये इसमें पानी डालते हैं इसमें समर से, और फिर इसको ऐसे घोल बना दिया जाता है पानी डाल के।
जी।
घोल बनने के बाद में जो ये अपना ये लॉक है इसको खोल देते हैं।
जी।
ये हाँ, सीधे इसमें जाता है।
अच्छा, ये लॉक खुल जाता है।
ये टैंक है, ये दस घन मीटर का टैंक है। इसके बाद जो गैस है इसमें स्टोर होती है। ये इसका पॉइंट है, मेन पॉइंट है ये।
मेन पॉइंट।
हाँ, ये जहाँ से जो गैस हमको उपलब्ध होती है।
जी।
अब ये इसमें हमने दो बाल कर रखे हैं। ये बोतल है, ये हमारा हिंदुस्तानी मीटर है, इससे पता लगता है गैस कहीं लीक तो नहीं है। ये कई काम करता है। पानी वगैरह जो कुछ आता है इसमें वो सब इसको मैसेज देता है कि यहाँ से लीक है, ये पानी है।
तो ये मैसेज देता है आपको।
एक तो ये जैसे किचन को जा रहा है ये, तो ये दूसरा जो पॉइंट है ये इंजन के लिए है।
हाँ जी।
जैसे ट्रैक्टर चलाना है हमें, दस परसेंट डीजल लेके नब्बे परसेंट ये गैस से अपना चलता है।
तो बाबा जी जो जो चीज़ आप इससे चलाते हो हमें चला के दिखाओ एक बार।
बिल्कुल चलाते हैं बाबूजी। अभी लोग मैंने बताया अभी यहाँ पॉइंट है, उससे ये नली आ रही है यहाँ।
जी।
ये गैस की नली है, गैस की नली इधर इस बोतल में आ रही है।
गैस की नली आ रही है।
देखो ये बोतल है, ये बोतल अपना मीटर है, पानी भी रोकती है।
जी।
इस गैस में से दूसरी नली ये कनेक्ट हो रही है, ये यहाँ आपके एयर क्लीनर, ये एयर क्लीनर में ये ठंडे बाल पे इस गैस को छोड़ा गया है जी।
जी। अच्छा, यहाँ पे जो कनेक्ट हो रही है। जी। बहुत बढ़िया।
ये डीजल का सिस्टम है इसमें, ये बोतल में डीजल है।
जी। ये बोतल में डीजल है,
हाँ, एक बोतल डीजल एक लीटर की एक बोतल डीजल करीब आठ दस घंटे इंजन गैस के द्वारा चला देती है।
चल जाता है। अच्छा।
ये गैस से ये ऑल्टरनेटर है जिससे बिजली बनाई जाती है।
जी।
ये आटा चक्की है, इससे डायरेक्ट अपना कनेक्शन है, पटा चढ़ा के इस पर डायरेक्ट आटा पिस जाता है। गायों के लिए दाना है, खाने के लिए।
जी।
इंजन करीब चालीस साल पुराना है।
और आज भी चालू कंडीशन में है, बढ़िया। तो एक बार बाबा इसे चला के दिखा दो।
हाँ, अब चल रहा। ये हत्ता मार के डीजल पे स्टार्ट किया जाता है।
जी। डी या फिर डीजल को बंद कर देते होंगे।
डीजल को बंद स्वतः ही छोड़ जाता है। गर्म होने के बाद इंजन अपने आप खुद छोड़ जाता है डीजल को और गैस को पकड़ लेता है।
अच्छा अच्छा, अपने आप ही बंद हो जाता है वो। ठीक है ठीक है।
अब ये डीजल पे स्टार्ट किया गया है।
जी।
ये देखो, ये है बाल है इसका।
जी। अच्छा, ये इसका ऑन ऑफ है।
हाँ, अब जैसे हम गैस देंगे इसको,
हाँ, नीचे वो बबल बन रहे हैं।
वैसे ये गैस निकल के आएगी। ये बोतल बताएगी कहाँ गैस चल रही है।
जी जी जी।
उसके बाद ये करंट बना रहा है बिजली का।
बिजली की करंट बना रहा है।
हाँ, बिजली के करंट से ये आपकी ये
हम्म। अच्छा, यहाँ पर हमें सप्लाई चेक हो जाएगी, जैसे 240 50 बना रहा है, 256। और ये नीचे वाला क्या है बाबा जी?
ये एम्पियर है, एम्पियर बताता है कितना ले रहा है।
अच्छा, कितना एम्पियर ले रहा है, ऊपर बिजली की सप्लाई बताता है।
हाँ, ऊपर बिजली की सब।
और यहाँ पर अपनी चून पिसता है।
ये अपनी इसके गाय के लिए प्याऊ, ये इससे इंजन चल रहा है ना, बिजली बन रही है इससे, अल्टरनेटर से समर चल रही है।
ये पानी कहाँ से आ रहा है बाबा जी?
समर से पानी गायों के लिए पीने के लिए ये पानी आ रहा है।
अच्छा, तो ये पाइप की फिटिंग आपने चारों तरफ कर रखी होगी, अंडरपास।
चारों तरफ फिटिंग कर रखी है गायों को पिलाने के लिए, सानी के लिए, बायोगैस के लिए, गोबर घोल बनाने के लिए, वो सब इसी से चल रहा है।
जी जी।
आगे देखो, ये चारा कुट्टी है।
अच्छा, ये भी इससे चलाते हो आप?
हाँ, ये सिर्फ इसी से चल रही है। ये इसका ये पावर हाउस है इसका। ये यहाँ से कहाँ बिजली सप्लाई करनी है, किधर ले जानी है, वहाँ से ये निकल रही है।
अच्छा
यहाँ
अच्छा, ये पाइप लग रहे हैं, पावर हाउस है।
ये वहाँ से आ रही है अंडरग्राउंड, यहाँ के निकल रही है और फिर इधर से नीचे जाके देखो इसमें मोटर में यहाँ सेट है, चारों तरफ है, हर जगह इसका कनेक्शन कर रखा है गैस का।
अच्छा, बहुत बढ़िया।
पतले वाला जो पाइप है किचन के लिए आ रहा है। देखो साहब, ये चूल्हा है।
ये चल भी काफ़ी मतलब सही रही है, तेज रही है। और अगर तुलना करें सिलेंडर की तो सिलेंडर तो बहुत लग जाएंगे बाबा जी यहाँ।
सिलेंडर का क्या है, अब ये चालीस गाय हैं, बीस हम बंदे हैं, सबका खाना इसी से बनता है। इतना भी खुला रखो, और जब इसके पास छः इंची नज़दीक जाओगे, तीली दिखाओगे, उसके बाद ही ये आग पकड़ेगा।
जी
मकान में अगर खाना बन रहा है किचन में तो इसमें से सुगंध निकलती है।
बताओ।
इसके बाद ये गोबर यहाँ सलेरी आती है इसकी निकल। जैसे खेती के लिए हमें खाद भेजना है तो पानी के द्वारा यहाँ इसमें डाल देते हैं, लेजम पाइप के द्वारा एक पानी के साथ साथ खेत में खाद चली आती है। अब इसका खाद और पानी तो यहाँ पड़ रहा है। आओ मैं इसका कनेक्शन दिखाता हूँ इसको।
जी जी, मतलब यहाँ से ही हम डायरेक्ट खेत में पहुँचा सकते हैं इसे।
हाँ, खेत में जा रही है।
अच्छा, जा रही है।
हाँ देखो ये लगा हुआ है, ये पाइप जो लगा हुआ है, इसमें लेजम पाइप बांध के और यहाँ पच्चीस बीघे खेत की सिंचाई में इसी से कर रहा हूँ।
जी। हाँ जी,
अब ये तो गोबर का काम हुआ, गोबर इतना काम करता है।
ठीक है।
अब ये है केवल आदमी के मल से चलता है।
अच्छा।
ये भी दस घन मीटर का टैंक है।
जी।
ये केवल आदमी दस पंद्रह बंदे हैं, हम इसमें सोच जाते हैं।
हम्म।
तो इससे क्या है कि हमें ये तीन साढ़े तीन तीन साढ़े तीन घंटे सर्विस मिल जाती है, इंजन चल जाता है।
हम्म।
ये जितना भी भरा पड़ा है ये सब खाद है अपना, सारा खाद है ये, और सोलह तत्व वाला खाद है जो कृषि को जितनी भी हमें ज़रूरत है खाद की, वो सारा इसमें मौजूद है।
ये सारा खाद है। जी। जी।
ये अपना घर है, ये मेरा ऑफिस है, इधर ये अपनी हवेली है यहाँ।
जी। जी। जी, ये सारा का सारा अपना घर है।
और देखो मैंने ये ये पानी का टैंक है। हमारे यहाँ पानी की किल्लत है, पानी नहीं है ज़मीन में पीने योग्य या मीठा कोई पानी ऐसा नहीं है।
जी।
इस वजह से ये हमने यहाँ टैंक बना के रखा है।
जी।
इसमें हम मीठा पानी बाहर से मंगा के साढ़े पाँच सौ रुपये में भर देता है इसको। पच्चीस फीट की गहराई है इसकी और पाँच फीट की गोलाकार है।
हम्म।
इसमें एक टैंकर पानी आ जाता है, मुझे एक महीने आराम से पिला खिला देता है, खाना बना लेता हूँ और अपना नहाने धोने बर्तन भांडे का सारा काम कर लेता हर समय ठंडा रहता है।
हम्म। ठंडा रहता है मतलब? तो ये मतलब छोटा कुआ ही मानो।
कुआं है ये एक प्रकार।
हम्म। बाबा जी बहुत सारी गायें मुझे दिख रही हैं, बता सकते हैं कौन कौन सी हैं और कब से आप इन्हें पाल रहे हैं?
देखो गाय तो गाय मेरी माँ है, बचपन से इसी ने पाला हूँ।
जी।
देसी गाय से लगावा जैसे ये है थार पार करे है।
थार पार कर।
हाँ इधर ये अपने गिर है, साहिवाल है, हाँ राठी है, हाँ वो जो सामने खड़ी है वो साहिवाल है।
अच्छा। गेरे। साहिवाल। जी। हम्म। अच्छा, सामने वाली वो।
हाँ ये गिर के ये थार पार कर का है ये बच्चा जो अपना नंदी है, और ये सफ़ेद है कोसी है।
अच्छा। जी।
मेरे पास पांच किस्में हैं गाय की, सब देसी किस्में हैं।
जी। सब देसी। और इनके बच्चे बच्चे मिला के कितनी होंगी लगभग?
ये करीब चालीस हैं, पंद्रह तो इनमें नंदी हैं छोटे बड़े, और तकरीबन पच्चीस अपनी ये गौ है।
जी। अच्छा। तो बाबा जी इनका दूध का कैसा करते हो, मतलब कितना दूध दे देती होंगी?
दूध ये बच्चे पीते हैं, गाय के बच्चे पीते हैं और अपने बच्चे पीते हैं, बस यही काम है।
जी।
दूध का हम बिक्री तो करते नहीं।
बाबा जी जो आपने गड्ढा कर रखा है इसके बारे में बताओ, ये क्यों कर रखा है और किस कारण से कर रखा है?
ये गड्ढा किया है, पानी या कड़वा पानी था हमारे यहाँ, कड़वा पानी था, तेलिया।
जी। तेलिया
तेलिया एक बार खेत में अगर आप पानी इसको दे दें, एक साल गेहूं कर लें, दो तीन पानी देने के बाद में फिर क्या होता है, कोई फसल कोई बीज नहीं उग पाता, बिल्कुल ज़मीन को ख़त्म कर देता है।
मतलब जमीन को ख़त्म कर देता है।
और जैसे ही गर्मी आती है ना, गर्मी का मई जून का महीना आता है, तो ज़मीन फूल जाती है इस पानी से।
जी। जी। जी।
तो हमने फिर ये ज़मीन में नीचे पानी है नहीं, तो केवल जो बरसात का पानी जहाँ से निकलता है वो यहाँ से रास्ता है अपना।
हम्म। अच्छा, जो आपने पाइप लगा रखे हैं ये।
हाँ, जंगल का जो पानी आता है वो सब यहाँ होके गुजरता है।
ठीक है।
तो हमने सोचा इसको क्यों ना इकट्ठा किया जाए, तो हमने फार्म पॉन्ड बनवाया।
जी। फार्म प्लॉट बनाया, इसमें इकट्ठा हो जाता है पानी।
हाँ, इसमें पानी इकट्ठा होता है और जैसे ये नीले कलर का पैप गड़ा हुआ है, इसमें ये बोर है, ये बोर है नीचे, तो इसके द्वारा ये पानी ज़मीन में सप्लाई होता है, ज़मीन में जाके स्रोत में स्टॉक हो जाता है।
जी, नीचे। जी। अच्छा।
एक ये कर रखा है, एक उधर है।
अच्छा, एक सामने है।
हाँ, ये दो ये ढाकर रखे हुए हैं, यहाँ ये दो बोर हैं, ये ज़मीन के अंदर पानी को ग्रहण करते हैं स्रोत।
जी।
तो ये हम जैसे वर्षा ऋतु का सारा पानी हमारे पास स्टॉक रहता है।
हम्म। जी।
जैसे कहावत है, कुड़ का पानी कुड़ में, खेत का पानी खेत में, गांव का पानी गांव में। जैसे मान के चलो ये समरसेबल है।
ये समरसेबल आपका, ठीक है।
हाँ, अपने ये गायों के लिए, हमारे लिए खा, जो खाना बनता है, गायों को पानी पिलाते हैं, सानी है, और अपना ये गोबर घोल बनाने के लिए ये पानी से उस गोबर से ही चल रही है।
हम्म। ठीक है।
देखो ये ये इसकी डोरी आई हुई है ये उधर से, और ये समर है इसमें, ये समरसेबल है, इससे पानी जा रहा है और ये पूरे घर की खाने पीने की सप्लाई कर रहा है।
जी। जी, ये बायोगैस से चल रही है। अच्छा, इसमें समरसेबल है।
और इससे मीठा पानी हमें जितना हम इसके अंदर डाल देते हैं उतना पानी हमें सुरक्षित मिल जाता है, पीने लायक है।
हम्म। पानी सही है, मतलब पीने लायक है, बढ़िया।
आपने पिया ना, मीठा पानी है।
जी हाँ जी, मीठा पानी है।
हाँ, यहाँ आसपास जितने भी हैं ये सब कड़वे पानी है, ज़मीन को ख़राब करने वाले पानी है।
जी। तो आप डिपेंड मतलब जो भी फसल आप बोते हो तो क्या क्या बो रखा है आपने?
हमें ज्वार है, बाजरा है, उड़द है, मूंग है, तिल है,
जी, जितनी भी ज़मीन है वही बो रखा है। तो आप डिपेंड बारिश पे रहते हो सर?
हाँ सब केवल बारिश के ऊपर।
तो ये घर है बाबा जी अपना।
जी, ये अपना घर है।
चलो अंदर चलते हैं। जितने भी मेडल देख रहा हूँ मैं, बता सकते हो कब कब मिले थे आप तो और किस उपलब्धि में मिले थे?
ये देखो, ये तो 2011 ग्यारह में ये फर्स्ट में जो है, ये सब खेती बागवानी गौपालन के ही जितने मेडल हैं ये सब खेती से ही संबंधित है।
तो सारे
ये सब प्रशस्ति पत्र हैं अपने जितनी भी ये हमें मिले हुए हैं जी।
सकते हैं क्या है ये? जी, तो आपने इसमें कलेक्ट कर रखी है मतलब सारी चीज़ें।
इसमें ये सब कुछ रखा हुआ है, ये हमें कृषि विभाग से।
हम्म, तो चौदह साल की और सत्तर साल की जो जर्नी है आपकी, ये सारी यही कमाई है।
हाँ हाँ, देखो ये यहाँ से शुरुआत है अपना, जितने भी ये पेपर वालों ने निकाला है, ये गोपाल से शुरुआत, बुलंदियों पर गोपाल।
जी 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 जी।
हाँ,
तो आपने सारी चीज़ कटिंग करके सारे ये कलेक्शन रख रखा है।
ये सब मैंने बचा के रखा है बच्चों के लिए, जो खेती को आगे बढ़ाए।
हम्म जी
लगा के तुम्हारे अजमेर से और इधर एक नेपाल बॉर्डर पे घड़ी घड़ी गांव है, वहाँ तक मैं पौधे लगा रहा हूँ।
जी। अच्छा।
बागवानी का भी काम करता हूँ मैं।
जी,
भारत देश में हमारे में करीबन मेरे ग्यारह हज़ार आठ सौ पौधे फल दे रहे हैं।
बहुत बढ़िया सर, बहुत बढ़िया। मिलकर आपसे बहुत अच्छा लगा।